जैसरा हम स्टूडेंच आज हम पढ़ेंगे फिविंस थियोरम क्या है एंड उसका यूज हम कैसे क्वेस्चन में करेंगे सो फस्ट मैं बता देता हूं फिविंस थियोरम क्या है ये कौन से टॉपिक पर ये वर्क करता है फिविंस थियोरम जो है वो double and triple integral का एक rule है जिसमें क्या देता है हम देखेंगे फर्स्ट हम देखेंगे double integral के लिए उसके बाद मैं next वीडियो जो आपके लिए upload करने वाला हूं वो triple integral का होगा जो कि उसको कैसे हम फिविंस थियोरम को यूज करके उसको कैसे हम solve करेंगे fxy is continuous over the rectangle आपको fxy कोई वी function दे रखा है जो two variable वाला है एंड यह continuous है किसमें यह rectangle r में जिसमें x लाई करता है a से b में एंड y लाई करता है c से d में मतलब इसका upper bound and lower bound इसमें upper limit and lower limit इसमें दे रखा है उसी तरह y में भी c and d जो कि उसका upper limit and lower limit दे रखा है then इसका जो double integral होगा double integral का मतलब दो बार आपको integration करना होगा so first देखिए इसी function को fxy को हमको दो बार integration करना है and इसमें region r लिखेंगे and da इस da का मतलब क्या है इस da का मतलब है dx dy and यह जो region r है इसमें आपको लिखा जाएगा x का upper bound upper limit and lower limit y का upper limit and lower limit इसमें देख सकते हैं जब हम इसको put करेंगे कि इस जो rectangle है rectangle का जो की region है उसको जब हम put करेंगे मानलो a से b कौन से variable के लिए है y variable के लिए है dy के लिए है sorry dx के लिए है and c से d आप देख सकते हैं x जो region है sorry x जो variable है उसमें upper limit and lower limit क्या है a and b and y में c and d अगर आपको fxy को with respect to dy से integrate करना है then आपको उसका limit put करना पड़ेगा जो की c से d है again first आपको with respect to y से करना है then आपने put किया c से d इसका जो की limit है upper limit lower limit again आपको क्या करना है dx से करना है इसका integration को आपको again dx से integration करना है so फिर से आपको क्या put करना पड़ेगा x का upper limit and lower limit a से b अगर आपको ये theorem बताता है कि अगर आप first with respect to y से integration करते हो then x से करते हो इसका जो value आएगा then ये value same आएगा अगर आप with respect to x से करके again आप उसको with respect to y से integration करते हो मतलब आप जो जिसी भी तरीके से आपको integrate करना है first y से करिए या x से करिए then ये दोनों का value same आएगा वो different नहीं आएगा so एक question से इसको हम समझेंगे and इसमें note और एक दे रखा है ये जो few wins theorem applies only when a,b,c,d are constant ये जो few wins theorem only applicable है किसमें अगर a,b,c,d है ये जो इसका upper limit and low limit है ये अगर constant होता है तेनी ये applicable है कौन से theorem few wins theorem हम इसको example के help से इसको समझेंगे so example क्या दे रखा है आपको दे रखा है evaluate ये आपको double integral दे रखा है इसी double integral question आपको जोकी 2 से 3 mark बाला आपको exam में पूछा जाएगा so इसको अच्छी तरह से समझ लेना so ये जो integral है double integral है where r the rectangle आपको r दे रखा है जिसमें x का upper limit, lower limit, y का भी upper limit, lower limit भी दे रखा है आपको इसमें और एक दे रखा है आपको using an iterated integral आपको iterated integral को use करना है iterated integral क्या है मैं इसमें बता दूंगा so आपको first क्या करना है इसी integral को लिखना है जो integral दे रखा है जो function दे रखा है x square y इसी function को लिखना है first दिखिए आपको मैंने इसमें using few wins theorem बताया है अगर आपको किसी भी तरीके से इसमें कर सकते हो क्योंकि इसमें दे रखा है इसमें a,b,c,d जोकी 1,2,0,1 यह सभी constant है इसमें फिविंस theorem applicable है then आप इसमें with respect to y से और x से किसी भी तरीके से आप कर सकते हो first y किजिए then x और first x then y so first हम क्या करेंगे इसको लिखेंगे जो कि given integral है उसके बाद आपको क्या करना है,with respect to y से करना है मानलो मैंने with respect to y से किया then y का upper limit and lower limit क्या है ?0 से 1 so मैंने इसमें 0 से 1 put किया again आपको मैं बता देता ऊहूं iterated integral क्या है Iterated integral है इसमें 2 integral दे रखा है then iterated integral यह है कि आपको first 1 integral करना है with respect to y से और with respect to x से then आपको again उसी integral का value उसी integration का जो value आएगा उसको again with respect to x से और y से करना है then यह है repeated integral और repeated integral so first हम करेंगे क्या with respect to y से इसको integration करेंगे so इसका integration क्या आजाएगा x square y with respect to y से करेंगे then x square constant y का जो की integration क्या आजाएगा y square by 2 जो की x square y square by 2 जो की मैंने 1 by 2 इसमें multiply कर दिया है again इसका जो की upper limit and lower limit का value है उसको मैंने इसमें नहीं put किया है आप देख सकते हैं इसमें जो 1 0 है 1 and 0 मैंने इसमें लिख दिया है मैंने इसमें नहीं put किया है next step में इसको put करेंगे so into dx मैंने फिर से उसी integral को लिख दिया integration 1 से 2 इसमें आपको first upper limit apply करना है upper limit का value कौन से प्लेस पर put करना है आपने with respect to y से कर रहा था with respect to y से यह जो 1 and 0 का value आप y में ही put करेंगे so इसमें y के प्लेस पर आपको one put करना है upper limit minus y के प्लेस पर lower limit इसका value क्या आता है जब हम with y का value one put करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 1 by 2 x square into one का square 0 जब put करेंगे तो यह 0 हो जाएगा क्योंकि यह सभी multiply है again यह हो जाएगा इसका जो value आजाएगा 1 by 2 x square dx so यह देखिए first मैंने जो कि with respect to y से किया था integration इसका भेलवा गया 1 by 2 x square उसके बाद with respect to x से करेंगे with respect to x से अगर इसको हम integration करेंगे then इसमें x square है तो यह क्या हो जाएगा इसका integration xqy3 क्या हो जाएगा xq by 3 आपका x to the power n का integration क्या है x to the power n plus 1 divided by n plus 1 so यह हो जाएगा xq by 3 xq by 3 यह है 1 by 2 इसमें multiply होके है so यह हो जाएगा xq by 6 and इसमें आपको upper limit and lower limit का value put करना है upper limit क्या है 2 है so मैंने 2 x के place पर put कर दिया जो कि यह value आ जाएगा 8 by 6 minus low limit का value low limit का value क्या हो जाएगा x equal to 1 put करेंगे यह 1 by 6 हो जाएगा and again इसको solve करेंगे then इसका value आ जाएगा 7 by 6 एगन और एक example करेंगे आपको simply दे रखा है आपको evaluate करना है इसी integral को आपको given function दे रखा है 4 da double integration r 4 da so इसमें r आपका region जो दे रखा है rectangle region दे रखा है 0 से 2 आपका x का limit and y का limit दे रखा है 0 से 4 then आपको इसको integrate करना है अगर आपको with respect to y से करना है then first आप with respect to y से करिए मैंने आपको यह जो 4 है यह आपका क्या है एक constant है सो मैंने इसको बाहर निकाल दिया है then इसको आप solve करते हैं किसको इसी integral को आपको solve करना है देखिए first with respect to y से करेंगे with respect to y से जब भी करेंगे इसमें 1 है 1 का integration क्या हो जाएगा with respect to y से अगर करेंगे इसका value आज जाएगा y so y का यह जाएगा इसका integration so y का upper limit and low limit पूट करेंगे upper limit यह इसमें क्या है 4 है so 4 minus इसका low limit low limit क्या है y के plus 0 पूट करेंगे so 4 minus 0 यह हो जाएगा 4 so मैंने इसमें directly लिख दिया है मैंने यह जो बाहर जो बाहर 4 रखा है यह इसका constant value है so मैंने इसको बाहर लिखा था so यह देखिए यह जो 4 and 4 है यह भी बाहर निकल जाएगा so 4 into 4 ही क्या हो जाएगा 16 again यह जो 0 से 2 dx इसका integration क्या हो जाएगा 0 से 2 dx का integration क्या हो जाएगा x so 16 into x इसका क्या हो जाएगा 0 से 2 इसका जोकी limit है इसका upper limit and lower limit similarly आपको जो first है आपको upper limit पूट करना है minus इसका lower limit so upper limit अगर हम x के plus put करेंगे x equal to 2 यह आजाएगा 32 32 minus 0 16 into 0 क्या हो जाएगा 0 यह आपका देखिए यह आगया आपका double integral इसका solution आपको कैसे करते हैं मैंने इसको completely बता दिया है first आपको iterated integral आपको यूज करना है जो की repeated integral भी बोला जाता है first आपको with respect to x integration करना है और with respect to y से integration करना है first आपको अगर y से कर आपको completely solve कर चुके हो then again आपको क्या करना है? with respect to x से करना है यह था आपका repeated integral and Fubens theorem यह कहता है कि आप किसी भी तरक से करो first आपको y करोगे then x करोगे और x करके then y करोगे यह दोनों का जो की value है आपको same ही आएगा अगर यह जो value है a and b c d जो है जो आपका limit है upper limit and lower limit है अगर यह constant है तो यह Fubens theorem क्या करेगा इसमें applicable होगा so यह था आपका Fubens theorem and double integral का कैसे solution करते हैं by using repeated integration so thank you students please like and subscribe my channel thank you